ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज आठ मई दो हजार चौबीस बाबा के महा वाक्य मीठे बच्चे विष्व की सभी आत्माए अंजान और दुखी हैं आप उन पर उपकार करो बाप का परचै दे कर खुशी में लाओ उनकी आखें खोलो मीठे बच्चे विश्व की सभी आत्माएं अंजान और दुखी हैं आप उन पर उपकार करो बाप का परचे देकर खुशी में लाओ उनकी आँखें खोलो प्रश्ण किसी भी सेंटर की व्रद्धी का आधार क्या है उत्तर निस्वार्थ सच्चे दिल की सेवा तुम्हें सर्विस का सदा शौक रहे तो हुंडी भरती रहेगी जहां पर सर्विस हो सकती है वहां प्रबंद करना चाहिए मांगना किसी से भी नहीं है मांगने से मरना भला आप एही सब को चाहेगा तुम बाहर वालों की तरह चद्दा एकट्टा नहीं कर सकते रोहानी बच्चे यहां बैठे हैं बुद्धी में ये ग्यान है कैसे शुरू में हम उपर से आते हैं जैसे विश्नु अवतरन का एक खेल दिखलाते हैं विवान पर बैठ कर फिर नीचे आते हैं अभी तुम बच्चे समझते हो अवतार आदी जो कुछ दिखलाते हैं वज सब रोंग हैं अभी तुम समझते हो हम आत्माए असुल में कहां के रहने वाले हैं कैसे उपर से फिर यहां आते हैं कैसे चौरासी जन्मों का पार्ट बजाते पतित बनते हैं अभी फिर बाप पवित्र बनाते हैं ये तो जरूर तुम इस्टूडेंट्स की बुद्धी में होना चाहिए चौरासी का चक्र हम कैसे लगाते हैं ये समर्ती में रहना चाहिए बाप ही समझाते हैं तुम कैसे चौरासी जन्म लेते हो कल्प की आयू को लंबा चोड़ा टाइम देने कारण इतनी सहज बात भी मनुष से समझते नहीं इसलिए blind faith कहा जाता है जो भी और धर्म है वह कैसे स्थापन होते हैं ये भी तुम्हारी बुद्धी में है तुम जानते हो पुनर जन्म लेते लेते पाठ बजाते बजाते अभी अंत में आकर पहुँचे हैं अब फिर वापिस जाते हैं ये नौलेज तुम बच्चों को ही है दुनिया में और कोई भी ये नौलेज नहीं जानते हैं कहते भी हैं पाँच हजार वर्थ पहले पैराडाइस था परंतु वक्या था ये नहीं जानते हैं जरूर आदी सनातन देवी देवताओं का राज्य था परंतु ये बिल्कुल नहीं जानते तुम समझते हो हम भी पहले कुछ नहीं जानते थे और धर्मवाले ऐसे थोड़े हैं कि अपने धर्मिस्थापक को नहीं जानते तुम अभी जानकर नौलेजफुल बने हो बाकी सारी दुनिया अंजान है हम कितने समझदार बने थे फिर आप बेसमझ अंजान हो गए है मनुस्य होकर अत्वा एक्टर्स होकर हम नहीं जानते थे नौलेज का प्रभाव देखो कैसा है ये तुम ही जानते हो तो बच्चों को अंदर में कितना गदगद होना चाहिए जब धारना हो तब ही अंदर में बहुत खुशी आए तुम जानते हो हम शुरू शुरू में कैसे आए फिर कैसे शुद्र कुल से ब्रामर कुल में ट्रांसफर हुए ये स्रश्टी का चक्र कैसे फिरता है सो तुम्हारे सिवाये दुनिया में कोई भी जानता नहीं है अंदर में ये ग्यान डान्स होना चाहिए बाबा हमको कितनी वंडर्फुल नौलेज देते हैं जिस नौलेज से हम अपना वर्षा पाते हैं लिखा हुआ भी है इस राजयोग से मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ परंतु कुछ समय में नहीं आता था अभी बुद्धी में सारा राजा गया है हम शूद्र से अपसो ब्रामण बनते हैं ये मंत्र भी बुद्धी में है हम सो ब्रामण फिर देवता बनेंगे फिर हम उतरते उतरते नीचे आते हैं कितना पुनरजन में लेते चक्र लगाते हैं ये नौलेज बुद्धी में रहने कारण खुशी भी रहने चाहिए। औरों को भी ये नौलेज कैसे मिले। कितने खयालात चलते रहते हैं। कैसे सबको बाप का परचे दे। तुम ब्राम्मर कितना उपकार करते हो। बाप भी उपकार करते हैं न। जो बिलकुल ही अंजान हैं उन्हों को सदाक सुखी बनाएं। आखें खुलें। खुशी होती है न जिनको सर्विस का शौक रहता है उन्हों को अंदर में आना चाहिए। बहुत खुशी होनी चाहिए। हमात्मा कहा की रहने वाली हैं फिर कैसे आती हैं पाट बजाने। कितने उच बनते हैं फिर कैसे नीचे आते हैं फिर रावन राजिक कब शुरू होता है। ये अभी बुद्धी में आया है। भक्ति और ग्यान में रात दिन का फर्क है शुरू से भक्ति किसने की है तुम कहेंगे पहले पहले हम आये तो बहुत सुख देखा फिर हम भक्ति करने लगे पूजे और पुजारी में कितना रात दिन का फर्क है तुम्हारे पास अभी कितना ग्यान है, खुशी होनी चाहिए न, कैसे हमने 84 का चक्र लगाया है कहा 84 जन्म, कहा 84 लाक, इतनी छोटी सी बात भी किसके ध्यान में नहीं आती है लाखों वर्स की भेट में तो ये एक दो रोज के बराबर हो जाता है अच्छे अच्छे बच्चों की बुद्धी में ये चक्र फिरता रहता है, तब ही कहा जाता है स्वदर्शन चक्र धारी सत्युग में ये नौलेज होती नहीं स्वर्क का कितना गायन है, वहां सिर्फ भारत ही था, जो था वह फिर बनना ही है बाहर से तो देखने में कुछ नहीं आता है, साक्षातकार होता है तुम जानते हो ये पुरानी दुनिया अब खत्म होनी है फिर नंबर वार हम नई दुनिया में आएंगे आत्माएं कैसे आती हैं पाट बजाने, वह भी तुम समझ गए हो आत्माएं ऐसे कोई उपर से उतरती नहीं है, जैसे नाटक में दिखाते हैं आत्मा को तो इन आखों से कोई देख भी न सके आत्मा कैसे आती है, छोटे शरीर में कैसे प्रवेश करती है बड़ा ही वंडर्फुल खेल है, ये पड़ाई इश्वर यह है, इसमें दिन रात खयालात चलने चाहिए हम एक बार समझ लेते हैं, जैसे की देख लेते हैं, फिर वर्णन करते हैं आगे जादू वाले लोग बहुत चीज़ें निकाल दिखाते थे बाप को भी जादूगर, सौदागर, रतनागर केते हैं न आत्मा में ही सारा ग्यान ठेरता है, आत्मा ही ग्यान सागर है भल केते हैं परमात्मा ग्यान का सागर है, परंतु वा कौन है, कैसे वा जादूगर है ये किसको भी पता नहीं है आगे तुम भी नहीं समझते थे अभी बाप आकर देवता बनाते हैं अंदर में कितनी खुशी होनी चाहिए एक बाप ही नौलेज़ फुल है हमको पढ़ाते भी हैं ये सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो ये दिन रात अंदर में सिम्रन चलना चाहिए ये बेहद के नाटक का नौलेज़ सिर्फ एक बाप ही सुना सकते हैं और कोई सुना न सके बाबा ने देखा थोड़े है परन्तु उन में सारी नौलेज़ है बाप कहते हैं मैं सत्यूग त्रेता में तो नहीं आता हूँ परन्तु नौलेज़ सारी सुनाता हूँ वंडर लगता है ना जिसने कभी पार्ट ही नहीं लिया वर कैसे बतलाते हैं बाप कहते हैं मैं कुछ भी देखता नहीं हूँ ना मैं सतियूग त्रेता में आता हूँ परंटु मेरे में नौलेज कितनी अच्छी है जो मैं एक ही बार आकर तुमको सुनाता हूँ तुमने पाट बजाया, तुम जानते नहीं हो और जिसने पाट ही नहीं बजाया, बस सब सुनाते हैं वंडर है न, हम जो पार्ट धारी हैं, हम कुछ नहीं जानते और बाप में कितनी सारी नौलेज है बाप कहते हैं मैं थोड़े ही सत्यूग त्रेता में आता हूं, जो तुमको अनुभफ सुनाओं ट्रामा अनुसार बिगर देखे अनुभफ किये सारी नौलेज देते हैं कितना वंडर है मैं पार्ट बजाने आता ही नहीं और तुमको सारा पार्ट समझाता हूं इसलिए ही मुझे नौलेजफुल कहते हैं तो बाप कहते हैं अब मीठे मीठे बच्चों अपनी उन्नती करनी है तो अपने को आत्मा समझो ये है खेल, तुम फिर भी ऐसे ही खेल करेंगे देवी देवता बनेंगे, फिर अंत में चक्र लगाए मनुष्य बनेंगे वंडर खाना चाहिए न, बाबा में ये नौलेज कहां से आई उनका तो कोई गुरू भी नहीं ड्रामा अनुसार पहले से ही उनमें पाठ बजाने की नून है इसको कुदरत कहेंगे न, हर एक बात वंडरफुल है तो बाप पैठ नई-नई बातें समझाते हैं ऐसे बाप को कितना याद करना चाहिए, 84 के चक्र को भी याद करना है ये राज भी बाबा नहीं समझाया है विराट रूप का चित्र कितना अच्छा है, जो लक्षमी नारायन अत्वा विश्नु का चित्र बनाते हैं, वही दिखाते हैं हम कैसे 84 जन्मों में आते हैं। हम सो देवता, फिर छत्रिय, वैश्य, फिर शूद्र। ये सिमरन करने में क्या कोई तकलीफ है। बाप है नौलेज़ फुल। कोई से पढ़ा थोड़ी है, न शास्त राधी ही पढ़ा है। बिगर कुछ भी पढ़े, बिगर गुरू की ये इतनी सारी नौलेज बैट सुनाए, ऐसा तो कभी देखा नहीं। बाप कितना मीठा है, भक्ती मार्ग में कोई किसको कोई किसको मीठा समझेंगे। जिसको जो आता है उनकी पूजा करने लग पड़ते हैं। बाबा बैट सब राज समझाते हैं। आत्मा ही आनद स्वरूप है, फिर आत्मा ही दुख रूप छीची बन जाती है। भक्ती मार्ग में तो कुछ भी तुम नहीं जानते थे, मेरी कितनी महमा करते हैं, परन्तु जानते कुछ भी नहीं। ये भी कितना वंडरफुल खेल है, ये सारा खेल बाबा ने समझाया है। इतने चित्र सीड़ी आदी के कभी देखे भी नहीं थे। अब देखते हैं, सुनते हैं, तो कहते भी हैं ये ज्यान तो यथार्त रीती हैं। परन्तु काम महाशत्रु है, इस पर जीत पानी है, तो ये सुनकर ढीले पड़ जाते हैं। तुम कितना समझाते हो, समझते ही नहीं। कितनी महनत लगती है, ये भी जानते हैं, कल्प पहले जिनोंने समझा था, वही समझेंगे। दैवे परिवार वाले जितने बनने वाले होंगे, उन्हों को ही धार्ना होगी। तुम जानते हो, हम स्रीमत पर राजधानी स्थापन करते हैं, बाप का डायरेक्शन है, औरों को भी आप समान बनाओ। बाप सब ग्यान सुना रहे हैं, तुम भी सुना रहे हो, तो जरूर ये शिवबाबा का रत भी सुना सकता होगा। परंतु अपने को गुप्त कर देते हैं, तुम शिवबाबा को ही याद करते रहो, इनकी तो उपमा भी नहीं करनी है। सर्व का सदगती दाता माया की जंजीरों से छुडाने वाला एक ही है बाप कैसे बैट तुमको समझाते हैं ये तुम बच्चों के सिवाय और कोई को पता ही नहीं है मनुष्य ये भी नहीं जानते कि रावन क्या चीज है हर वर्स जलाते ही आते हैं एफी जी तो दुश्मन का बनाया जाता है ना तुमको भी पता पड़ा है कि रावन भारत का दुश्मन है जिसने भारत को कितना दुखी कंगाल बना दिया है सभी पांच विकारों रूपी रावन के पंजे में फसे हुए हैं बच्चों को अंदर में ये आना चाहिए कैसे औरों को भी रावन से छुड़ाएं सर्विस हो सकती है तो प्रवंध करना है सच्चे दिल से निस्वार्त भाव से सेवा करनी है बाबा कहते हैं ऐसे बच्चों की हुंडी मैं सकारता हूँ ड्रामा में नून है सर्विस का अच्छा चांस है तो इसमें पूछने का भी नहीं रहता बाब ने कह दिया है सर्विस करते रहो मांगो कोई से भी नहीं मांगने से मरना भला आपे ही तुमारे पास आ जाएगा मांगने से सेंटर इतना जोर नहीं भरेगा विगर मागे तुम center जमाओ, आपे ही सबाता रहेगा उसमें ताकत रहेगी जैसे बाहर वाले चंदा इकठा करते हैं ऐसे तुमको नहीं करना है मनुष्य को तो कभी भगवान नहीं कहा जाता ज्यान तो है बीज बीज रूप बाप पैड तुमको ग्यान देते हैं बीज ही नौलेज़फुल है न वे जड़ बीज तो वर्णन कर नहीं सकेंगे तुम वर्णन करते हो सब बातों को समझ सकते हो इस बेहद के जाड को कोई भी समझते नहीं है तुम अनन्य बच्चे जानते हो अड़े-कड़े विकार हैं अच्चे-च्चे सर्विस करने वालों को चलते-चलते ऐसी माया की चमाट लग जाती है कहते हैं हम तो गिर गए सीड़ी उपर चड़ते-चड़ते नीचे गिर पढ़ते हैं तो की कमाई सारी चट हो पढ़ती है दंड तो जरूर मिलना चाहिए बाप से प्रतिग्या करते हैं बलड से भी लिख कर दिया फिर भी गुम हो गए बाबा पक्का करने लिए देखते भी हैं इतनी युक्तियां करते हुए भी फिर दुनिया की तरफ चले जाते हैं कितना सहच समझाते हैं पाट धारी को अपने पाट का ही सिमरन करना चाहिए अपना पाट कोई भूल थोड़े ही सकता है बाप तो रोज-रोज भिन-भिन प्रकार से समझाते रहते हैं तुम भी बहुतों को समझाते हो फिर भी कहते हैं हम बाबा के सम्मुक जाएं बाप का तो वंडर है पाट कैसे सुनाएंगे वंडर खाते हैं फिर पक्के होकर आते हैं दिल होता है ऐसा बाप वर्षा देने आये हैं उनसे मिलें इस पहचान से आकर मिलें तो बाप से ग्यान रतन धारन कर सकेंगे सिरीमत को पालन कर सकें अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला ग्यान को जीवन में धारन कर खुशी में गदगद होना है वंडर्फुल ग्यान और ग्यान दाता का सिमरन कर ग्यान डांस करना है दूसरा अपने पाट का ही सिमरन करना है दूसरों के पाट को नहीं देखना है माया बड़ी प्रबल है इसलिए खबरदार रहना है अपनी उन्नती में लगे रहो सर्विस का शौक रखो बरदान अच्छाई पर प्रभावित होने के बज़ाए उसे स्वयम में धारन करने वाले परमात्म सनेही भव अगर परमात्म सनेही बनना है तो बोडी कंसेस की रुकावटों को चेक करो कई बच्चे कहते हैं ये बहुत अच्छा या अच्छी है इसलिए थोड़ा रहम आता है कोई का किसी के शरीर से लगाव होता तो कोई का किसी के गुड़ों वा विशेष्टाओं से लेकिन वै विशेष्टा वा गुड़ देने वाला कौन कोई अच्छा है तो अच्छाई को धारन भले करो लेकिन अच्छाई में प्रभावित नहीं हो जाओ न्यारे और बाब के प्यारे बनो ऐसे प्यारे अर्थात परमात्म स्नेही बच्चे सदा सेफ रहते हैं स्लोगन साइलेंस के शक्ती इमर्ज करो तो सेवा की गती फास्ट हो जाएगी अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती